कटरा से बनिहाल के बीच में जबरदस्त तरीके से काम चल रहा है। रेलवे जगह जगह टनल्स बना रही है, जगह जगह ब्रिज बन रहे हैं और वहां पर जो काम हो रहा है, कितना पूरा हुआ है, कब तक ट्रेन चलेगी, इन सब पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ Northern Railway के जीएम Shobhan Chaudhary जी हैं। आइए उनसे बात करते हैं। शोभन जी, NEWS STATION में आपका स्वागत है। सर, अगर हम बात करें इस प्रोजेक्ट की, लगातार डेडलाइन आगे बढ़ती रही है, तो एक और डेडलाइन दे दी गई कि दो हज़ार, दिसंबर 2023 या जनवरी 2024 तक इसको पूरा कर लिया जाएगा। खुद रेल मंत्री ने ये कहा। क्या आपको लगता है ये पूरा हो जाएगा?
ये पूर्णतः हो जाएगा। ये जो आपने बताया कटरा बनिहाल 111 किलोमीटर का सेक्शन पे काम बाकी है, उस पे काम पूरी तेज़ी से चल रहा है। दो टनल, टनल वन एंड टनल 12 पे अभी, अ, अ, थोड़ा सा काम बाकी है, करीब 200 मीटर की ट्रेंचिंग excavation का कार्य बाकी है। बाकी वो कार्य पूरा होते ही जो हुआ लाइनिंग ट्रैक बिछाने का काम किया जाएगा। और जैसा कि माननीय मंत्री जी ने कहा, हम लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं और काम पूरी तेज़ी से चल रहा है। नवंबर दिसंबर तक इस सेक्शन में, इस खंड में काम पूरा होकर Srinagar तक की पूरी आपको कनेक्टिविटी आगे तक की मिल जाएगी।
सर, टनल वन की जब हम बात करते हैं तो टनल वन में क्या दिक्कत आ रही? कहा जा रहा है कि एमबीटी के नीचे ये टनल बनाई जा रही है, तो उसमें परेशानी क्या आ रही है और जो रफ्तार है वो कितनी है, हर महीने कितनी टनलिंग हो पा रही है वहाँ पे?
आप जानते हैं कि कश्मीर में हिमालयन रेंजेस में काफ़ी सारे जियोलॉजिकल चैलेंजेस हैं, साथ ही साथ उस जगह पे वेदर का भी चैलेंजेस होता है। अभी मई के पहले हफ्ते में जब पानी गिरा तो काफ़ी वहाँ पानी भर गया था, उसके कारण काम में अवरोध पैदा हुआ। तो कश्मीर में नॉर्मल जगह वर्किंग करने में और कश्मीर में अंतर है, तो इसलिए वहाँ पे काफ़ी सारे इम्पेडिमेंट्स होने के कारण कार्य की प्रगति में कभी-कभी बाधाएं आती हैं, जिसके कारण कार्य की प्रगति जिस गति से हम लोग चाहते हो मिल नहीं पाती। बट अभी जो काम बाकी है उसको देखते हुए, उसके हिसाब से जिस गति से काम कर रहे हैं, जिस गति से हम लोग ने रिसोर्सेज लगाए हुए हैं, मुझे पूर्ण विश्वास है कि नवंबर दिसंबर में उस सेक्शन में कार्य पूरा हो जाएगा।
सर, सबसे लंबी टनल इस प्रोजेक्ट में है टी फोर्टी नाइन, तो टी फोर्टी नाइन में अभी तक की क्या स्थिति है? उसमें प्रोफाइलिंग हो गई है या पटरी बिछाने का काम है, क्या स्थिति है?
प्रोफाइलिंग भी हो गई है, पटरी बिछाने का काम चल रहा है और जो बैलास्टेड ट्रैक है उस पर काम चल रहा है।
बैलास्टलेस ट्रैक पड़ रहा है। सर, एक और चीज़ जानना चाहते हैं, सुंबड़ स्टेशन की अगर हम बात करें तो एक ऐसी जगह पर है जो सिंकिंग जोन है, तो सुंबड़ स्टेशन के प्रोटेक्शन के लिए क्या-क्या किया गया?
नहीं, उसके प्रोटेक्शन के लिए जो भी एक्सपर्ट्स लोगों ने सजेस्ट किया, जो इस फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं, उसका पूरा कार्य किया गया है, उसके हिसाब से स्टेप्स लिए गए हैं और आशा करते हैं कि ऐसा कोई दिक्कत ट्रेन ऑपरेशंस में नहीं आएगी।
सर, अगर हम, अ, चेनाब ब्रिज की बात करें तो चेनाब ब्रिज पर पटरी भी बिछ चुकी है, लेकिन पास का जो सेक्शन है, खासतौर पर रियासी से चेनाब के बीच का जो सेक्शन है, उसमें काम कब तक पूरा हो जाएगा?
मैंने आपको बताया ना, पूर्ण काम पूरा करके थ्रू करके हम लोग नवंबर दिसंबर पे ट्रेन चलाने की स्थिति में आ जाएंगे।
नवंबर दिसंबर में ट्रेन चल जाएगी।
नवंबर दिसंबर 23 में, ट्रेन चला के सीआरएस इनको इंस्पेक्शन करा के सेफ्टी सर्टिफिकेट लेके पूर्णतः हम लोग इस साल गाड़ी उस सेक्शन में चलाएंगे।
सर, ये तो बात हो गई कश्मीर से जो कन्याकुमारी के लिए ट्रेन चलनी है, लेकिन इससे अलग अगर हम बात करें तो हाइड्रोजन ट्रेन की बात लगातार की जा रही है। मैंने सुना कि हाइड्रोजन ट्रेन को शकूर बस्ती के पास पहले वो काम था, लेकिन उसे आईसीएफ को दे दिया गया। अभी की क्या स्थिति है?
नहीं, शकूर बस्ती के पास तो काम नहीं था। जहाँ तक अ, मेरी जानकारी है वो काम तो हम लोग प्राइवेट पार्टनर्स के साथ मिलके कर रहे हैं और उसकी काम की जा रही है। जिंद में, जैसा कि मैंने आपको बताया, जिंद में हम लोग ने उसका बेस डिपो बनाया है। वहाँ पे जो हाइड्रोजन स्टोर होगा उसके टैंक्स और जो कंट्रोल यूनिट्स होंगे वो सब वहाँ लगाए जा रहे हैं और साथ में इंजन को भी नॉमिनेट किया गया है, जिसमें रेट्रोफिट करके पूरी कोशिश जारी है कि इस साल के अंत तक हाइड्रोजन ट्रेन भी चले।